Hey what's up guys this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel so guys आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Top 5 loan application के बारे में जीन application के मदद से guys आप ले सकते हो loan और अभी ये application loan दे रहे हैं बहुत ही कम documents में तो guys अगर आप बहुत सरे application से loan के लिए apply कर रहे हो आपको loan नहीं मिल रहा है तो ये video पूरा आखरी तक देखना step by step मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे लेना है आपको loan तो guys चलिए फटा फट से video शुरू करते हो और आपको बताते है loan application के बारे में guys loan लेने का भी एक तरीका होता है आप लोगों को loan या तो लेने नहीं आ रहा है या फिर आपका सिबिल बहुत ज़्यादा खराब है इसलिए कुछ लोगों को loan नहीं मिल पा रहा है ठीक है तो ये video पूरा देखना और guys मैं आपको बता दू loan लेने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना अगर आप loan का time पर repayment कर सकते हो loan का EMI भर सकते हो आपको ये पता है कि हम loan का EMI भर लेंगे हमारा एक भी EMI लेट नहीं होगा तभी आप loan के लिए apply करना और सही में कोई emergency हो तभी loan के लिए apply करना अपने personal use के लिए बिलकुल भी loan ना लें ठीक है तो guys loan application के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दू कि upstock अभी per refer 800 रुपय दे रहा है तो जिन लोगों ने अभी तक upstock डाउनलोड नहीं किया है उस पे KYC complete करके लोगों को refer करना नहीं सुरू किये हैं वो मेरे इस वीडियो के description के देग लिंक से upstock account बना सकते हो upstock को download कर सकते हो और उस पे अपना account बना सकते हो और guys refer कर सकते हो per refer अभी 800 रुपय अपstock वाले दे रहे हैं ठीक है तो guys मेरे इस वीडियो के description में आपको upstock का link मिल जाएगा download करो KYC complete करो एक लोग को refer करो 800 रुपय मिलेगा उसके बाद guys आप जितने लोगों को refer करते जाओगे आपको 800 रुपय मिलता जाएगा और सारा पैसा easily आप अपने बैंक में भी transfer कर सकते हो पता नहीं कब तक 800 रुपय पर refer दे रहे हैं कब देना बन कर दे अभी मौका है मार दो चौका बीना एक रुपय लगा है बीना एक रुपय इन्वेस्ट किया आप अपस्टक क्रियेट कर सकते हो मेरे इस वीडियो के description के देगे link से और किसी को भी refer करोगे पर refer आपको 800 रुपय मिल जाएगा बहुत ही must guys यहाँ पर offer है इसको छोड़ना मत बहुत अच्छा मौका है कमाने का ठीक है एक और application है जिसका नाम है grow ठीक है grow application को भी आप मेरे इस वीडियो के description के देगे link से download कर सकते हो मेरे इस वीडियो के description के देगे link से download करोगे KYC complete करोगे तो आपको 100 रुपय मिलेगा और वो भी पैसा आपने bank में transfer कर सकता है जो उससे 100 रुपय मिलेगा और आप भी कर सकते हो हर महीने 1 लाग रुपय तक आप कमा सकते हो खाली grow application को refer करके तो देगी किस बात किये अप stock grow दोनों का link है मेरे इस वीडियो के description में download करो refer करो बिना एक रुपय लगाए बिना एक रुपय इन्वेस्ट कि आप अच्छा कासा पैसा कमा सकते हो चलिए गाईज अब मैं आपको बताता हूँ loan application के बारे में so guys जो हमारा पहला loan application है इस loan application का नम है fair money ठीक है fair money loan application से आप easily loan के लिए apply कर सकते हो बहुत ही कम documents में आपको fair money loan application loan दे देता है ठीक है तो guys अच्छा कासा loan अच्छे कासे समय के लिए अगर आपको चाहिए तो आप fair money loan application से loan के लिए apply कर सकते हो ये हमारा पहला loan application है ठीक है guys मैं आपको बता दू जिस भी loan application के बारे में मैं आपको बता रहा हूँ उन सभी loan application का play store में जाके पूरा about section पढ़ना कितने का loan दे रही है कितने दिन का tenure बना रही है interest rate क्या है कौन सी इसकी अन्बे अपसी है सब कुछ आप चेक करने के बादी loan के लिए apply करना गाईज मैं आपको बता दू ये सभी loan application NBFC registered है तो सारे बड़े cities में तो loan देते ही होंगे बट एक बार आप चेक कर लेना कि आपके city में ये application loan दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं तब ही आप apply करना ठीक है about section में आपको दिख जाएगा ठीक है तो गाईज पहला application था हमारा fair money ठीक है अब बताता हूँ आपको दूसर application के बारे में जो हमारा दूसर application है इसका नाम है money in minutes ठीक है money in minutes loan application से भी आप easily loan के लिए apply कर सकते हो बहुत इकम documents में अच्छा खासा loan अच्छे खासा समय के लिए आपको money in minutes loan application भी दे देता है और यह पांचो अप्लिकेशन NBFC registered है तो डरने के ज़रुवत नहीं है easily आप loan ले सकते हो लेगिन पूरा about section पढ़ने के बादी loan के लिए apply करना तो money in minutes loan application होगे हमारा ठीक है इससे भी आप loan ले सकते हो easily तीसरा जो हमारा application है so guys हमारा तीसरा application है credit be credit be loan application से आप यहाँ पर देख सकते हो मुझे खुद 27,000 रुपय का e-voucher का offer आया है मैं voucher बना के कहीं से भी online shopping कर सकता हूँ amazon flip card कहीं से भी mobile होगर कुछ भी खरीद सकता हूँ और 12,000 का personal loan ले सकता हूँ credit be loan application से तो मुझे यह offer आया है मैं अभी use नहीं किया हूँ बट आया है तो मुझे loan मिला है तो आपको भी मिल सकता है ठीक है credit be loan application से भी आप loan के लिए apply कर सकते हो यह हमारा तीसरा application था काफी ज़्यादा अच्छा application है और अभी यह लोगों को loan दे रहा है इसलिए मैं आपको recommend कर रहा हूँ कि आप credit be loan application से भी loan के लिए apply कर सकते हो अगर आपको कहीं से loan नहीं मिल रहा है तो ठीक है यह भी बहुत तेजी में loan दे रहा है सिर्फ आपके आधार काट pen card से loan दे देता है कोई bank statement नहीं कोई salary slip नहीं ठीक है landed instant loan buddy इस loan application से भी आप loan के लिए easily apply कर सकते हो play store में जाओ चेक करो आपको कितने का loan दे रहा है आप अपना अधार काट pen card होगरे डालो और आपकी eligibility वहाँ पे check हो जाएगी और आप इस application से loan के लिए apply कर सकते हो यह I think कुछ selected cities में ही loan देता है जो बड़े बड़े इंडिया के city है ठीक है तो आप एक बार check कर लेना आपको loan मिलता है कि नहीं आपके city में ठीक है तो गाईज यह हमारा चौथा loan application था अब गाईज जो हमारा पचवा loan application है और आखरी loan application है इसका नम है branch ठीक है branch loan application से भी आप loan के लिए apply कर सकते हो बहुतों को loan दे रहा है आपको भी दे सकता है बहुत इकम documents में सिर्फ आपके आधार काड़ pen card पे आपको branch loan application लोन दे देता है तो गाईज अगर आपको loan चाहिए तो आप branch loan application से भी loan के लिए easily apply कर सकते हो बहुत इकम डॉक्मेंट्स में आपको I think पचाज रुपय तक का लोन दे देता है इस टार्टिंग में पांच-दस अजार का ही देगा लेकिन जैसे जैसे आप लोन का रिपेमिंट करते जाओगे आपका लोन इमांट बढ़ता जाएगा ठीक है अब गाईज मैं आपको बता देता हूँ अगर आपको इन सभी अप्लिकेशन से लोन मिलने में कोई भी दिक्कत हो आपका सीविल अगर खराब है थोड़ा बहुत आपको लोन नहीं मिल रहा है तो एक और अप्लिकेशन है जिसका नाम है तू-बैलन्स आपको लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा ठीक है दोस्तो अप्लिकेशन होगा इसलिए बेंक इसलिए बेंक की स्टेटमिंट लगता होगा क्यूआ पर यह ज़्वादा लोन देता है एक कि बार में ठीक है ज्यादा loan आपको offer करता है और level up loan में आपको कम loan offer किया जाता है इस starting में लेकिन जैसे ऐसे आप loan का repayment करते जाते हो totally 11 level है आप एक लाख रुपय तक का level up loan ले सकते हो true balance application से तो guys मेरे इस वीडियो के description में आपको link मिल जागा true balance application का आप मेरे इस वीडियो के description के देखे link से true balance application डाउनलोड कर सकते हो सिर्फ अपने आधार काड़ और pen card के मदद से आप level up loan ले सकते हो बहुत ही कम documents में ठीक है तो guys अगर आपको loan चीए तो description में link है हाला कि interest rate थोड़ा बहुत यहाँ पे जादा है बट आपको mintो में loan दे देता है level up loan true balance application ठीक है और आपका tenure भी 2-3 महीने का बनाता है तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है मेरे इस वीडियो के description के देखे link से आप true balance application डाउनलोड करके थोड़ा बहुत अगर आपका कम सिविल है आप अगर time to time चुकाते हो तो अच्छा report करेगी अच्छा आपके बारे में बताएगी भहिया अगर आप time पे pay करते हो तो जाहिर जी बात है आपका सिविल साही होगा ठीक है गाईज यही कुछ applications थें I think आप लोगो वीडियो पसंद दा होगा ठीक है बाकी upstock का और जो हमारा grow है उसका link है वीडियो के description में डाउनलोड करो रेफर करो पैसा कमाओ बीने एक रुपे लगाए क्या दिक्कत है ठीक है तो गाईज चलिए मिलते हैं किसी और next useful video में तब तक लिए चैहिन बंदे मातरम